नमस्कार, botany student यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे energyflow in an ecosystem के बारे में। किस तरह से हमारे Ecosystem में एनर्जी एक ट्रॉफिक लेवल से दूसरे लेवल में फ्लो करती है। इस चीज़ को समझने के लिए हमारे पास दो लॉ आते हैं। सबसे पहला लॉ है हमारे पास फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स, जिसमें बोला जाता है कि energy can neither be created and not be destroy but can be converted one form to another. एक फॉर्म से दूसरी फॉर्म में कन्वर्ट होती है। एग्जाम्पल के लिए हमारे पास प्रोड्यूसर्स हैं, उनकी एनर्जी जो है वो ट्रांसफ़र होगी हमारे प्राइमरी कंज्यूमर्स को, वहाँ से सेकेंडरी कंज्यूमर को वो कन्वर्ट हो जाएगी। इस तरह से ट्रांसफ़र होती है एनर्जी, इसको बोलते हैं थर्मोडायनेमिक्स का फर्स्ट लॉ। उसके बाद बात करते हैं हम सेकंड लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स के बारे में। तो सेकंड लॉ जो थर्मोडायनेमिक्स का है वो हमें बोलता है कि जब भी कोई एनर्जी किसी भी ऑर्गेनिज्म में है, उसको मैं उसमें से कुछ एनर्जी वो अपने मेटाबॉलिक फंक्शन के लिए यूज़ करेगा और कुछ ही एनर्जी को वो आगे ट्रांसफ़र करेगा। इस चीज़ को बोलते हैं थर्मोडायनेमिक्स का सेकंड लॉ। और जब वो कुछ एनर्जी को आगे ट्रांसफ़र करेगा, कुछ को वो यूज़ करे अपने मेटाबॉलिक फंक्शन लाइक रेस्पिरेशन के लिए, तो उसको हर बार जो है वो न्यू एनर्जी की ज़रूरत है, एक कंटिन्यूस सप्लाई जो एनर्जी की ज़रूरत होती है। ठीक है, अब बात करते हैं कि सबसे पहला जो हमारे पास सन है, सन जो है only source of energy for all the ecosystem of earth. सबसे पहले जो हमारे पास एनर्जी है वो कहाँ से आती है? सन से आती है, और सन से आती है प्रोड्यूसर्स में, वहाँ से प्राइमरी कंज्यूमर सेकेंडरी कंज्यूमर तक जाती है। तो हमारे पास जो टोटल सन की एनर्जी है उसमें से 1.5% एनर्जी जो है वो प्लांट्स ट्रैप करते हैं, और in the presence of magnesium ion green जो हमारे पास पिगमेंट प्रेजेंट होता है प्लांट्स में जिसको क्लोरोफिल बोलते हैं, वो उसको कन्वर्ट करते हैं ऑर्गेनिक फूड में जिसको बोलते हैं ग्लूकोज। और ये प्रोसेस कौन सी होती है? Photosynthesis की, हमने बहुत बार पढ़ा है। अब जो सन की एनर्जी है जिसको हम बोलते हैं रेडिएंट एनर्जी, वो ट्रांसफर होती है पोटेंशियल एनर्जी में प्लांट्स की, ठीक है, और फूड स्टफ। एविडेंस और बहुत सारी स्टडीज से हमें पता लगा है कि जो हमारी एनर्जी है कंजर्विंग एफिशिएंसी ग्रास लैंड में है one to one point one five percent, savanna forest में है zero point nine percent, mixed forest में है zero point eight percent, modern crop में है five percent, sugar cane field में है टेन टू ट्वेंटी परसेंट। जो ग्रीन प्लांट्स हैं और प्रोड्यूसर्स हैं वो ब्रेक डाउन करते हैं ऑर्गेनिक फूड को रेस्पिरेशन में, ताकि वो केमिकल एनर्जी को प्रोड्यूस कर सके अपने बॉडी अलग अलग फंक्शन के लिए एंड ओवरकम इंट्रोपी। और जो रिमेनिंग एनर्जी बच जाती है अपनी रेस्पिरेशन इन सब प्रोसेस में उसने यूज़ कर लिया, जो रिमेनिंग एनर्जी बच जाती है in the synthesis of plant biomass, जिसको हम बोलते हैं Net photosynthesis, उसने अपनी जिसने उसको चाहिए थी मेटाबॉलिक फंक्शन के लिए उसने यूज़ कर ली, बाकी की जो हमारे पास एनर्जी है वो अलग अगले ट्रॉफिक लेवल में चली जाती है, ठीक है, available to the next trophic level of food chain. This loss is not due to inefficiency of the photosynthetic mechanism of plant but due to the operation of second law of thermodynamics. Second law of thermodynamics क्या हमने पहले भी बात की कि every energy transformation involves degradation or dissipation of energy from a concentrated to a dispersed part of Form due to metabolic function. अपने मेटाबॉलिक फंक्शन में वो यूज कर रहा है, so that only a small part of energy store in the biomass. कुछ अमाउंट में एनर्जी स्टोर होगी बायोमास में, इसलिए हर टाइम जो है वो डिमांड इंक्रीज होती है एनर्जी की। The total biomass manufactured by plant during photosynthesis is called gross primary productivity. की पूरी जो उसने प्रोड्यूस किया वो क्या इतना है हमारे पास, ठीक है। अब इसको हम लिखते हैं पीजी से। A part of it it is used by plant themselves for respiration. उसके अलावा उसने रेस्पिरेशन के उसको यूज़ किया, और जो रिमेनिंग बायोमास है प्रेजेंट हमारे पास उसको हम बोलते हैं net primary productivity. Gross primary productivity क्या है, उसने प्रोड्यूस किया, आर हो गया, उसने रेस्पिरेशन अपने प्रोसेस के लिए यूज़ किया, और Net productivity क्या होगी कि उसने कितना बचाया बायोमास। तो हम Net primary productivity को कैसे फाइंड कर सकते हैं, P R mine P P G minus R. जब हमारे हर्बीवोरस ईट करेंगे प्लांट्स को, then it digest and oxidize the ingested food to liberate energy which is equal to that used in synthesis, synthesizing the organic biomass of the plant. अब जो हर्बीवोरस है उन्होंने प्लांट्स को खाया, तो वो जो बायोमास है प्लांट्स का वो जाएगा हर्बीवोरस के अंदर, और कुछ एनर्जी जो है रिलीज हो जाएगी हीट की फॉर्म में, और कुछ एनर्जी जो है स्टोर हो जाएगी building the biomass of herbivores. अब बायोमास ऑफ हर्बीवोरस में कुछ एनर्जी रह जाएगी, उसको हम बोलेंगे gross secondary productivity. Gross secondary productivity क्या होगी, जो हर्बीवोरस की होगी, ठीक है, कि उन्होंने कितनी पूरी हमारे पास बनाई energy. The same is repeated when the herbivorous is eaten by primary carnivorous. अब जो हर्बीवोरस है मतलब हमारे रैबिट, रैट, माउस, उनको जो प्राइमरी कार्निवोरस है वो जब ईट करेंगे तो वो एनर्जी फिर से थोड़ी थोड़ी कम होती जाएगी। As is transfer about 90% of potential energy is dissipated as heat, while only 10% of energy is available to next trophic level. यहाँ पे हमारे पास एक और लॉ आ जाता है जिसको हम बोलते हैं 10% लॉ। 90% एनर्जी जो है वो लॉस हो रही है और 10% ही आगे ट्रांसफर हो रही है। Thus there is a decline in amount of energy passing from one trophic level to another. The study of energy transfer was called biogenetics. जो हमारे पास स्टडी होती है जिसमें हम स्टडी करते हैं ट्रांसफर ऑफ एनर्जी, उसको हम बोलते हैं बायो एनर्जेटिक्स। तो ये थी हमारी आज की वीडियो जिसमें हमने देखा energyflow in ecosystem के बारे में। इसी के साथ हमारी वीडियो कंप्लीट होती है। आई होप आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.